नमस्कार, SBT News में आपका स्वागत है। पेश राजस्थान जोधपुर बीकानेर जिले की बड़ी खबरें। जैन धर्म के 24वें तीर्थकार भगवान महावीर के स्वामी का 2621वां जन्मोत्सव आज गुरुवार को हर्षोल्लास व धूमधाम से मनाया जाएगा। इसके लिए केसरगंज स्थित श्री आदिनाथ जैन मंदिर से शोभा यात्रा निकाली जाएगी। शोभा यात्रा में 30 झांकियां एवं स्वर्णिम रथ शामिल होंगे। अध्यक्ष सुनील ढिलवारी ने बताया कि 14 अप्रैल बुधवार सुबह साढ़े चार बजे जैन मंदिर केसरगंज में राजा सिद्धार्थ के दरबार में ब्राह्मी महिला मंडल द्वारा बधाई गीत गाए जाएंगे। गुजरात के साबरमती से रवाना हुई कांग्रेस की दांडी यात्रा 15 अप्रैल को डूंगरपुर आएगी। मुख्यमंत्री अशोक गहलोत, कांग्रेस के राष्ट्रीय महासचिव मुकुल वासनिक, प्रदेश अध्यक्ष गोविंद सिंह डोटासरा समेत कांग्रेस के कई मंत्री और नेता इस यात्रा का राजस्थान में रतनपुर बॉर्डर पर स्वागत करेंगे। डूंगरपुर कांग्रेस इस अवसर पर होने वाली जनसभा में भीड़ जुटाने की तैयारियों में जुट गई है। पूर्वी राजस्थान नहर परियोजना को लेकर मुख्यमंत्री अशोक गहलोत व केंद्रीय जल शक्ति मंत्री गजेंद्र सिंह शेखावत के बीच तल्ख बयानबाजी के बाद कांग्रेसी कार्यकर्ताओं ने बुधवार को नहर परियोजना से जुड़े तेरह जिलों में विरोध प्रदर्शन कर राष्ट्रपति के नाम जिला कलेक्टर को ज्ञापन सौंपा। दौसा में कांग्रेस जिलाध्यक्ष रामजी लाल ओड के नेतृत्व में कार्यकर्ताओं ने रैली निकालकर कलेक्ट्रेट के सामने केंद्रीय जल शक्ति मंत्री का पुतला फूंका। इसके बाद कलेक्टर को ज्ञापन सौंपा गया। इस दौरान मंत्री मुरारी लाल मीणा व बांदीकुई विधायक जी आर खटाना समेत कांग्रेस पदाधिकारी मौजूद रहे। डूंगरपुर में लॉ कॉलेज खोलने की प्रक्रिया एक बार फिर से शुरू कर दी गई है। बार काउंसिल की ओर से लगी तीन साल की रोक का समय पूरा हो गया है। ऐसे में डूंगरपुर लॉ कॉलेज को इसी शैक्षणिक सत्र से शुरू करने के लिए प्रयास शुरू हो गए हैं। ये कॉलेज शुरू होने से कानून की पढ़ाई करने वाले स्टूडेंट को फायदा होगा। दूध की दरों में वृद्धि की मांग को लेकर दूध उत्पादक बुधवार को उदयपुर में सड़कों पर उतर गए। इससे उदयपुर में दूध की सप्लाई ठप हो गई। दूध की कीमतों में वृद्धि की मांग को लेकर उदयपुर जिला दूध उत्पादक संगठन ने दो दिन की हड़ताल शुरू कर दी, जिससे दूध की सप्लाई पूरी तरह से बाधित रही। हड़ताल से जिले में करीब एक लाख लीटर दूध का वितरण रोका गया है। राजस्थान राज्य विधिक सेवा प्राधिकरण जयपुर के निर्देश पर देवेंद्र सिंह भाटी, सचिव जिला विधिक सेवा प्राधिकरण, अपर जिला न्यायाधीश पाली ने बुधवार को पाली जेल का निरीक्षण किया, जहां 102 बंदी उपस्थित मिले। इस दौरान उन्होंने बंदियों को विधिक जानकारी दी तथा समस्याओं के बारे में पूछा, जिस पर बंदियों ने जेल में पानी के संकट के बारे में बताया। इस पर सचिव भाटी ने नगर परिषद आयुक्त ब्रजेश रॉय को कॉल कर जेल में पर्याप्त पेयजल की सप्लाई करवाने के निर्देश दिए। जोधपुर कमिश्नरेट की एयरपोर्ट पुलिस ने पाबूपुरा से बासनी बेंदा तिराहे पर नाकाबंदी के दौरान एक युवक को गिरफ्तार कर चोरी की सात मोटरसाइकिलें और दो नंबर प्लेटें बरामद की। थानाधिकारी दिलीप खदाव ने बताया कि नाकाबंदी के दौरान बिना नंबर की मोटरसाइकिल सवार माधाराम बिश्नोई को पकड़ा गया। जांच में पूछताछ में उसके पास बिना नंबर की मोटरसाइकिल चोरी होने का पता लगा। इस पर उसे थाने लाया गया, जहां पूछताछ की गई तो चोरी की छह और मोटरसाइकिलें होने की जानकारी सामने आई। उसकी निशानदेही से पुलिस ने चोरी की छह और बाइक व दो नंबर प्लेट बरामद की।
बीकानेर में बुधवार को दोपहर बाद हुई बादलवाही ने मौसम बदल दिया है। शहर के चारों तरफ उमड़ते घुमड़ते बादलों ने बारिश की उम्मीद बंधा दी है। तापमान में आई गिरावट के चलते बीकानेर को गर्मी से राहत जरूर मिल गई है। आने वाले दिनों में गर्मी फिर से बढ़ने वाली है, क्योंकि मौसम विभाग ने बीकानेर के लिए फिर से येलो अलर्ट जारी कर दिया है। अप्रैल के अंतिम सप्ताह तक बीकानेर में तापमान अड़तालीस डिग्री सेल्सियस तक भी पहुंच सकता है। बुधवार को देशनोक व आसपास के गाँव में हल्की बूंदाबांदी हुई है। मुख्यमंत्री अशोक गहलोत के जन्म दिवस पर रात्रिकालीन क्रिकेट प्रतियोगिता का आयोजन किया जाएगा। आयोजनकर्ता महेंद्र सारण ने बताया कि मुख्यमंत्री अशोक गहलोत के जन्म दिवस पर हर वर्ष की भांति इस वर्ष भी पाल के खेल मैदान में रात्रिकालीन क्रिकेट प्रतियोगिता सीजन फाइव का आयोजन हो रहा है। लूणी विधायक महेंद्र सिंह बिश्नोई व बिलाड़ा विधायक हीराराम मेघवाल ने इस प्रतियोगिता की टी शर्ट लॉन्च की। शिक्षा विभाग में जिला समान परीक्षा के तहत नौवीं व ग्यारहवीं कक्षा की वार्षिक परीक्षा का टाइम टेबल मंगलवार को घोषित कर दिया है। नौवीं व ग्यारहवीं कक्षा की वार्षिक परीक्षा 28 अप्रैल से होगी, जो कि 10 मई तक चलेंगी। परीक्षा दो पारी में आयोजित की जाएगी। पहली पारी में सुबह आठ से पौने ग्यारह बजे और सेकंड पारी में साढ़े ग्यारह बजे से सवा दो बजे तक परीक्षा होगी। नौवीं कक्षा के सभी पेपर सुबह की पारी में होंगे, जबकि ग्यारहवीं कक्षा की परीक्षा विषयवार दो पारियों में आयोजित की जाएंगी। बीकानेर जिले के 900 स्कूलों के करीब अस्सी हजार स्टूडेंट्स इस परीक्षा में शामिल होंगे। राजस्थान न्यायिक कर्मचारी संघ शाखा जोधपुर महानगर के चुनाव में अनिल जोशी अध्यक्ष चुने गए हैं। चुनाव संयोजक विजय नागौरी ने बताया कि अध्यक्ष पद के लिए सोहन राम चौधरी, अशोक सांखला, सागर कुमार, सुरेश सांखला, मुकेश जोशी एवं अनिल जोशी में कड़ा मुकाबला हुआ। इसमें अनिल जोशी ने सागर कुमार को 26 वोट से पराजित किया। अनिल जोशी को 145 वोट प्राप्त हुए। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की 131वीं जयंती से पहले बीकानेर में दो दलित नेता आमने सामने हो गए हैं। केंद्रीय मंत्री अर्जुन राम मेघवाल और राज्य के कैबिनेट मंत्री गोविंद मेघवाल ने अपने अपने स्तर पर इस दिन का राजनीतिक लाभ लेने का प्रयास शुरू कर दिया है। पहले केंद्रीय मंत्री अर्जुन राम मेघवाल के निर्देशन में रेलवे ग्राउंड पर बड़ा आयोजन हुआ और अब गुरुवार को गोविंद मेघवाल शक्ति प्रदर्शन करेंगे। जोधपुर में संत शिरोमणि पीपा महाराज की छह सौ निन्यानवेवीं जयंती 16 अप्रैल को विभिन्न कार्यक्रमों के साथ श्रद्धा एवं भक्ति भाव से मनाई जाएगी। इसको लेकर सभी तैयारियां पूरी कर ली गई हैं। पीपा जयंती के उपलक्ष्य में दो दिवसीय कार्यक्रम होंगे, जिसकी शुरुआत 15 अप्रैल को होगी। श्री समस्त पीपा क्षत्रिय न्याति ट्रस्ट के अध्यक्ष प्रकाश चावड़ा ने प्रेस वार्ता में बताया कि दो वर्ष के बाद आयोजित हो रहे जयंती महोत्सव को लेकर समाज के लोगों में भारी उत्साह का माहौल है। कार्यक्रम का शुभारंभ 15 अप्रैल को सुबह रक्तदान शिविर से होगा। दूसरे दिन 16 अप्रैल को शोभा यात्रा निकाली जाएगी।
महाराजा गंगा सिंह यूनिवर्सिटी के ग्रेजुएशन एग्जाम 19 मई से शुरू हो जाएंगे, जबकि पोस्ट ग्रेजुएशन के एग्जाम जून के पहले सप्ताह में शुरू होंगे। यूनिवर्सिटी के कुलपति ने इस संबंध में विस्तृत कार्यक्रम से पहले तारीख घोषित कर दी है। वहीं यूनिवर्सिटी में पढ़ने वाले स्टूडेंट्स को अब माइग्रेशन सर्टिफिकेट और डुप्लीकेट मार्कशीट के लिए ऑनलाइन आवेदन करना होगा। इसके लिए यूनिवर्सिटी के बार बार चक्कर काटने की जरूरत नहीं है। कुलपति की ओर से परीक्षा 2022 के आयोजन का कार्यक्रम भी घोषित किया गया। श्री महावीर जैन नवयुवक मंडल एवं भगवान महावीर जन्म कल्याणक महोत्सव समिति के तत्वाधान में भगवान महावीर जयंती के उपलक्ष्य में आयोजित कार्यक्रमों की श्रृंखला में बुधवार को जीव दया दिवस मनाया गया। जीव दया कार्यक्रम के तहत सुरसागर स्थित कुत्तों के बाड़े में दूध व सोगरा, रोटी, धर्मपुरा गौशाला एवं अरना झरना मोकलावास स्थित गौशाला में गायों के लिए व बकरों के बाड़े में बकरों के लिए दो ट्रक हरा और एक ट्रक सूखा घास एवं 501 किलो लापसी वितरित की गई। तो फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही, फिर हाजिर होंगे कुछ और बड़ी खबरों के साथ। SBT News के और भी वीडियोस को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें।